The remainder when 5 raised to the power 99 is divided by 13. अब देखो 5 है और 13 है तो 5 को 13 के नियर बाई तो लिख नहीं सकते हम, लेकिन 5 स्क्वायर 25 होता है और 13 इंटू टू ट्वेंटी सिक्स होता है तो वो ज़रूर कर सकते हैं। तो यहाँ से एक 5 तो हमने क्या किया, कॉमन निकाल लिया, और 5 के पावर 98 यानी 25 की पावर 49 बना दिया उसको। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं 5 into minus one plus twenty six की पावर फोर्टी नाइन, बस। अब इसका एक्सपेंशन देखो, five forty nine C zero minus one की पावर फोर्टी नाइन मतलब minus one plus forty nine C one, ये बन जाएगा ट्वेंटी सिक्स की power one and so on. So जो भी अब देखो हर टर्म में इसमें ट्वेंटी सिक्स है, फिर twenty six square and all, so सब में थर्टीन तो कॉमन आ रहा है, तो हम इसे ऐसा बोल सकते हैं फाइव इंटू ये बन जाएगा minus one minus five plus thirteen के। तो जब आप थर्टीन से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कितना है, माइनस फाइव। अब रिमाइंडर नेगेटिव नहीं हो सकता, मतलब आप इसमें क्या करो, थर्टी, थर्टीन ऐड और कर दीजिए, तो माइनस फाइव प्लस थर्टीन यानी रिमाइंडर कितना आ गया आपका एट, तो एट यानी ऑप्शन डी।